और चलिए अब बात करेंगे मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के बाद भाजपा कांग्रेस के स्टार प्रचारकों का, का फोकस राजस्थान पर है। दोनों ही पार्टियों की रणनीति 23 नवंबर शाम तक राजस्थान में प्रचार थमने तक सभी 200 सीटों पर इन स्टार प्रचारकों का एक दौर पूरा करके चुनाव माहौल अपने पक्ष में करने का है। आपको बता दें कि राजस्थान में चुनाव प्रचार की कमान खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संभाल रखी है। ऐसे में भाजपा ने अपने प्रत्याशियों से स्टार प्रचारकों के दौरे को लेकर डिमांड मांगी है, जिससे नेताओं की डिमांड के अनुसार सभा और रोड शो करवाए जा सके। प्रत्याशियों की डिमांड में सबसे ऊपर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का नाम है, उसके बाद केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और फिर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का नाम शामिल है। इसके अलावा जेपी नड्डा और स्थानीय नेताओं में vasundhara raje की सबसे ज्यादा डिमांड है। स्थानीय नेताओं में केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत भी काफी डिमांड में हैं। योगी आदित्यनाथ भी पांच दिन राजस्थान में अलग-अलग जगह पर सभाएं करेंगे। आपको बता दें कि 16 नवंबर से पीपलदा, केशोरायपाटन, केकड़ी और पुष्कर में सभा करेंगे। उसके बाद जयपुर, अलवर में भी उनकी सभा होगी। भाजपा में हिमंत बिस्वा शर्मा की डिमांड भी सामने आई है। जहां तक बात कांग्रेस की है तो कांग्रेस की चुनावी कमान मुख्यमंत्री ashok gehlot के पास है। अकेले गहलोत 100 से ज्यादा सीटों पर चुनावी सभा और रोड शो कर पार्टी के पक्ष में माहौल बनाएंगे। मुख्यमंत्री ashok gehlot के अलावा sachin pilot की डिमांड भी नजर आ रही है और दूसरे नंबर पर डिमांड sachin pilot की है। वहीं गोविंद सिंह डोटासरा की डिमांड शेखावटी सहित अन्य जाट बाहुल्य इलाकों से आ रही है। केंद्रीय नेताओं में कांग्रेस प्रत्याशियों की डिमांड में राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, सोनिया गांधी की डिमांड सबसे ज्यादा है। इसके अलावा कई सीटों पर कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे की भी डिमांड नजर आ रही है। साथ ही जिग्नेश मेवानी और कन्हैया कुमार की डिमांड भी यहां पर देखने को मिल रही है। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ के बाद भाजपा कांग्रेस के स्टार प्रचारकों का फोकस राजस्थान पर है। दोनों ही पार्टियों की रणनीति 23 नवंबर शाम तक राजस्थान में प्रचार थमने तक सभी 200 सीटों पर इन स्टार प्रचारकों का एक दौरा पूरा करके चुनाव माहौल अपने पक्ष में करने का है। राजस्थान में चुनाव प्रचार की कमान खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने थामी है। और हमारे साथ हमारे पॉलिटिकल एडिटर, एडिटर योगेश जी जुड़ चुके हैं, उनसे हम जानेंगे क्योंकि जिस तरह से राजस्थान के रण में दोनों ही पार्टियां मैदान में उतर चुकी है, तो योगेश जी देखिए जिस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भाजपा की तरफ से कमान संभाली है, ऐसे में कांग्रेस की तरफ से मुख्यमंत्री ashok gehlot ने खुद ने कमान संभाल रखी है। एक बार आपसे पूरी जानकारी लेंगे।
देखिए, चाहे कांग्रेस पार्टी हो या बीजेपी, दोनों ही पार्टी के स्टार प्रचारक अब दौरों पर हैं और ये कहा जा सकता है कि भाई दूज का त्यौहार भी आज संपन्न हो जाएगा और उसके बाद से लगातार जो मतदान का दिन है उससे पहले तक, तकरीबन 24 घंटे पहले तक ताबड़तोड़ चुनावी जनसभाएं की जाएंगी। इन जनसभाओं के पीछे की राजनीति अलग है। नरेंद्र मोदी उन तमाम सीटों पर जाने वाले हैं जहां पर भारतीय जनता पार्टी की कमज़ोर स्थिति है या जहां ये कहा जा सकता है कि उनके जाने से वहां प्रभाव पड़ेगा और वहां पर बीजेपी कमबैक करेगी। जयपुर में भी नरेंद्र मोदी के रोड शो की तैयारी की जा रही है जो कि परकोटे में किया जाएगा। और एक तरह से कहा जा सकता है कि नरेंद्र मोदी क्योंकि स्टार प्रचारक है, बीजेपी में सबसे ज़्यादा डिमांड उन्हीं की है, तो एक पूरी तरह ओबीसी के भी बड़े नेता के तौर पर देश में उनको जाना जाता है। बीजेपी ओबीसी को लेकर कांग्रेस की जो नीति है उसको भी नरेंद्र मोदी के भाषणों के जरिए काउंटर कर रही है। नरेंद्र मोदी के बाद दूसरे सबसे बड़े बीजेपी के स्टार प्रचारक गृह मंत्री अमित शाह हैं, जो कि खास तौर पर राहुल गांधी पर हमलों के लिए जाने जाते हैं, उन पर प्रहार करते हैं, गांधी परिवार पर प्रहार करते हैं। तो वो एक अलग तरह की उनके भाषण की शैली है जो उनको तमाम नेताओं से अलग करती है। तो अमित शाह के दौरों की रणनीति भी इसी अनुरूप बनाई जा रही है जिससे बीजेपी को हिंदुत्व, राष्ट्रवाद जैसे मुद्दों पर फ़ायदा हो सके उन इलाकों में जहां भारतीय जनता पार्टी की स्थिति जीत के करीब है, लेकिन वहां कंटेस्ट है, तो वहां अमित शाह को भेजा जा रहा है। जहां पर ब्राह्मण मतदाता अधिक है या सामान्य वर्ग के मतदाता अधिक है, वहां पर जेपी नड्डा जो कि बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, ब्राह्मण वर्ग से आते हैं, उनको वहां पर सभाओं के लिए एक सोशल इंजीनियरिंग के तहत उनको उन जगहों पर भेजा जा रहा है। हाँ, तो कहा जा सकता है कि रणनीतिक तौर पर ही किया जा रहा है। और जहाँ पर व्यापक हिंदुत्व की बात हो रही है, जहाँ पर कहा जा सकता है कि वो पूरी जो धरती है वो हिंदू मुस्लिम पॉलिटिक्स के लिए जानी जाती है, वहाँ पर योगी आदित्यनाथ की भारी डिमांड है। तो वहाँ पर योगी आदित्यनाथ की सभाओं की रचना भी रची जा रही है। अभी तक जो उनकी सभाएं हुई हैं वो भी कमोबेश उसी अंदाज में की गई है। कांग्रेस पार्टी में राहुल गांधी और सोनिया गांधी ने राजस्थान का रुख कर दिया है। राहुल गांधी कहा जा सकता है कि राजस्थान में कई जगहों पर जाएंगे और जयपुर में भी उनकी पदयात्रा का प्लान किया जा रहा है। वो ठीक है, नरेंद्र मोदी के रोड शो से पहले वो पदयात्रा जयपुर के सिटी के अंदर, जो कि परकोटा है जयपुर का, राजधानी से, क्योंकि पूरे राजस्थान में मैसेज जाता है, तो वो किया जा रहा है। कल से उनके राजस्थान में तूफानी दौरे शुरू हो जाएंगे। तो राहुल गांधी मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़, यहाँ उनकी सभाएं हो चुकी है। राजस्थान में उनकी अभी तक एक ही इकलौता कार्यक्रम हुआ था। अब राहुल गांधी राजस्थान पर फोकस करेंगे। प्रियंका गांधी भी राजस्थान में फिर से आ रही हैं। तो ये कहा जा सकता है कि एक डिमांड भी दोनों इन नेताओं की है। मल्लिकार्जुन खड़गे, क्योंकि उनकी भाषण की शैली में अलग तरह का एक स्टाइल होता है, वो एक पूरी नपी तुली और ऐतिहासिक तथ्यों के साथ बात करते हैं और बीजेपी पर प्रहार करते हैं और दलित वर्ग के देश के सबसे बड़े नेताओं में वो शुमार है, कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष, उनको उन सीटों पर भेजा जा रहा है जहां पर कहा जा सकता है कि भारत कांग्रेस पार्टी को शेड्यूल ट्राइब्स, शेड्यूल कास्ट का वोट वहां पर अधिक संख्या में प्राप्त हो। और ये दोनों कांग्रेस पार्टी के परंपरागत वोट बैंक रहे हैं, लेकिन समय समय पर ये छिटक जाते हैं और यही कारण बनता है कांग्रेस पार्टी की हार का। अल्पसंख्यक बहुल इलाकों में जो सभाएं हैं कांग्रेस पार्टी की, वो खास तौर से उन जगहों पर प्लान की जा रही है जहां पर कांग्रेस जीत की स्थिति में है और वहां एक धक्का और अगर सभाओं से लग जाए तो कांग्रेस पार्टी वहां जीत सकती है। तो वहां राहुल गांधी मोटे तौर पर सभाएं करते हुए हमें नजर आएंगे, प्रियंका गांधी वहां जाएगी। और वैसे राजस्थान में कांग्रेस पार्टी के स्टार प्रचारक खुद ashok gehlot हैं। ashok gehlot इसलिए हैं क्योंकि ये पूरा चुनाव उनके नाम, उनके चेहरे और उनकी ब्रांड इमेज के सहारे कांग्रेस पार्टी लड़ रही है। जो सात गारंटियां हैं जिसका रथ बनाकर तमाम इलाकों में जा रहा है, उसके अगुवा ashok gehlot हैं। और अब sachin pilot भी उस टीम में जुड़ गए हैं। मध्य प्रदेश के वो दौरे पर हैं, वहाँ पर भी वो स्टार प्रचारक के तौर पर यात्राएं कर रहे हैं। और कुछ दिनों में हमें देखने को मिलेगा कि ashok gehlot, sachin pilot साझा तौर पर दौरे करते हुए राजस्थान में चुनावी सभाओं के दौरान नजर आएंगे। तो ये भी एक पूरी रणनीति, कल रात को भी कांग्रेस के वार रूम में एक लंबी बैठक के सी वेणुगोपाल, ashok gehlot, sachin pilot और भंवर जितेंद्र सिंह, तमाम प्रमुख लीडर्स, कोर कमेटी की जो टीम है कांग्रेस की, वो मौजूद रही थी। तो प्लान यही बना था कि जहां पर कांग्रेस पार्टी जीतने की स्थिति में है या जहां पर कहा जा सकता है कंटेस्ट है, वहां पर किस तरह से बड़े नेताओं के दौरे कराए जाएं। और भी नेता अलग-अलग जगहों पर जा रहे हैं, चाहे वो जयराम रमेश हो, चाहे मुकुल वासनिक हो, चाहे पवन खेड़ा हो, चाहे सुप्रिया श्रीनेत हो जो कांग्रेस के प्रमुख वक्ता हैं, रणदीप सुरजेवाला भी राजस्थान आएंगे, प्रमोद तिवारी भी उन इलाकों में जा रहे हैं जहां ब्राह्मण मतदाता बड़ी संख्या में है, सामान्य वर्ग को साधने के लिए उनके दौरे किए जाएंगे। तो बड़े नेताओं के जो दौरे की प्लानिंग होती है एक व्यापक अर्थों में होती है।
चलिए जी
hanuman beniwal rlp के प्रमुख, वो हेलीकॉप्टर से दौरे शुरू कर चुके हैं।
जी।
मायावती राजस्थान आने वाली है, उनके भी दौरों की पूरी रणनीति bsp ने बना ली है। और एआईएमआईएम के प्रमुख ओवैसी भी मुस्लिम बहुल इलाकों में सभाएं करेंगे।
जी चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका तमाम जानकारी के लिए।
जी।
तो बता।